नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन है। मित्रों, आज हम हिन्दी साहित्य के नए पाठ्यक्रम अनुसार जो कि UGC NET ने निर्धारित किया है, उसमें हम कविता विधा को लेकर उपस्थित हैं। और आज की कविता है नक्सलबाड़ी। जी हाँ मित्रों, सुदामा पाण्डेय धूमिल की कविता नक्सलबाड़ी को आज हम पढ़ेंगे। और इनकी सिलेबस में देखी जाए तो चार कविताएँ सम्मिलित की गई हैं और बाकी की तीन कविताओं को हम आगे की वीडियो में ज़रूर देखेंगे। तब तक आज हम इनकी नक्सलबाड़ी कविता को पढ़ते हैं। सहमति नहीं, यह समकालीन शब्द नहीं है, इसे बालिगों के बीच चालू मत करो। जंगल से जिरह करने के बाद उसके साथियों ने उसे समझाया कि भूख का इलाज नींद के पास है, मगर इस बात से वह सहमत नहीं था। विरोध के लिए सही शब्द टटोलते हुए उसने पाया कि वह अपनी जुबान सहुआन की जांघ पर भूल आया है। फिर भी हकलाते हुए उसने कहा, मुझे अपनी कविताओं के लिए दूसरे प्रजातंत्र की तलाश है। सहसा तुम कहोगे और फिर एक दिन पेट के इशारे पर प्रजातंत्र से बाहर आकर वाजिब गुस्से के साथ अपने चेहरे से कूदोगे और अपने ही घूसे पर गिर पड़ गिर पड़ोगे। क्या मैंने गलत कहा? आखिरकार इस खाली पेट के सिवा तुम्हारे पास वह कौन सी सुरक्षित जगह है जहाँ खड़े होकर तुम अपने दाहिने हाथ की साजिश के खिलाफ लड़ोगे? यह एक खुला हुआ सच है कि आदमी दाएँ हाथ की नैतिकता से इस कदर मजबूर होता है कि तमाम उम्र गुजर जाती है, मगर गांड सिर्फ बायां हाथ धोता है। और अब तो हवा भी बुझ चुकी है और सारे इश्तहार उतार लिए गए हैं जिनमें कल आदमी अकाल था। वक्त के फालतू हिस्सों में छोड़ी गई पालतू कहानियाँ देश प्रेम के हिज्जे भूल चुकी हैं और वह सड़क समझौता बन गई है जिस पर खड़े होकर कल तुमने संसद को बाहर आने के लिए आवाज़ दी थी। नहीं, अब वहाँ कोई नहीं है। मतलब कि इबारत से होकर सब के सब व्यवस्था के पक्ष में चले गए हैं। लेखपाल की भाषा के लंबे सुनसान में जहाँ पालो और बंजर का फर्क मिट चुका है, चंद खेत हथकड़ी पहने खड़े हैं और विपक्ष में सिर्फ कविता है। सिर्फ हज्जाम की खुली हुई किस्मत में एक उस्तरा चमक रहा है, सिर्फ भंगी का एक झाड़ू हिल रहा है, नागरिकता का हक हलाल करती हुई गंदगी के खिलाफ।
और तुम हो विपक्ष में, बेकारी और नींद से परेशान। और एक जंगल है, मतदान के बाद खून में अंधेरा, मतदान के बाद खून में अंधेरा पंछीटता हुआ, उसकी आंखों में चमकता हुआ भाईचारा किसी भी रोज तुम्हारे चेहरे की हरियाली को बेमुरब्बत चाट सकता है। खबरदार, उसने तुम्हारे परिवार को नफरत के उस मुकाम पर ला खड़ा किया है कि कल तुम्हारा सबसे छोटा लड़का भी तुम्हारे पड़ोसी का गला अचानक अपनी स्लेट से काट सकता है। क्या मैंने गलत कहा? आखिरकार आखिरकार। मित्रों, इसी के साथ यह कविता समाप्त होती है। इनकी अगली कविता को लेकर हम पुनः उपस्थित होंगे। तब तक सभी मित्रों को बहुत बहुत नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।